कि हेलो फ्रेंड मैं आनंदराज आप सोह के बीच देखिए आपको हम नौलेज एंड करिकुलम के पार्ट वन वीडियो बनाये थे जिसमें नौलेज का इंटोड़क्शन उसका अर्थ परिभासा और नौलेज की विशेस्ता मतला ज्यान की क्या विशेस्ता थी और ज्यान के क क्या क्या उद्यस्ति इसके बार में आपको पार्ट वन वीडियो में बता दिये थे आज हम जो पार्ट वीडियो लेका है जिसमें आपको बताएंगे ज्यान का क्या महत्त होता है फिर उसके बाद आपको बटाएंगे कि ज्यान की कोन-कोन से प्राप्त करने की फिर ज्यान क्वज्ञान कि क्यान क्योंग से शोरोथ है समझ रहा है त इस सब चीज के बारे में आपको पड़ना तमल से पेपर का नाम है आलम को सब्सक्राइब सुहार और सुचना के बारे में आपको एदम कोश्चन फिक्स रहेगा आपके एक्जाम में दम हर साल फिक्स कोश्चन होता है ग्यान और सुचना के बारे में आपको ग्यान कंप्लीट हो गया और इसके बाद हम सुचना के बारे में कि सुचना की इंट्रोडक्शन क्या होता सुचना परिबाश प्रिभासा क्या है सुचना क्या बीश्यस्ता है सुचना और ज्ञान में श्चपन कि कुण कुण से भी है आई यह हम स्टाट करते हैं देखें लिखा हुआ है देखें लिखा हुआ है कि हम जानते हैं कि ज्ञान एक चुम्बक की भाती होता है जो आज पास की सुचनाओं को अपनी और आकर्सित कर लेता है देखिएगा कुम्बक देखते हैं कि अगल में कोई अच्छा लोहा का चीजी होता है वैसी जो अच्छा शुचना होता है Satan करताा है ऑपने और आकर्सित कर लेता है बालक इंघ्यान और जन की यात्रा इस संसार में आने से तुरंत बाद ही शुरू हजा है नहीं है नौजात नौजात मतलब जन्म लिया हुआ है नौजात उसी को बूला जाता है नौजात सवर्फ रत्म अपनी इंद्रियों से इंद्रियों मतलब संस और गें जो वही कह रहा है कि यहां पर देखिए कि ज्ञान ही हुआ इंधन है जो मानों जीवन को संचालित करता है फिल लिखा है दूसरा क्यानी विक्ति ही बता सकता है को जवन का सिस्घा सचाधा ये टिस्रा पाइंट तरी स्य Как सकती है जिससे हम अपने आपको जानते हैं ज्ञान वह सकती है कि हमें क्या क्वालिटी है क्या ऊचीद है हम क्या कर सकते हैं ज्ञान के माध्यम से जान सकते तो वही करा है ज्ञान ही वह सकती है जिससे हम अपने आपको जानते हैं लिखाया पाच्मा पॉइंट है कि ज्ञान से ही हमें मनुस्सका स्रवांगी एप कीयों महत्वा क्यों देना छाहिए कहानिया आप में Megahan को महत्व क्यों होगा की छोटा हो या बरहा हो किसे भी आप को जिससे भी आपको ज्यान उससे लेना चाहिए घमण नहीं करना चाहिए आपको कभो कि हम छोटा से क्यों ग्यान ले हम है किसी से महत्पते हैं क्यों महत्त देना चाहिए है या की छोटी सी दुकान में काम करके अमर एक बड़े बिजनस का मालिक हो उसका दोस्त जो कमल था ना उसे मिलने के लिए ओफिस में आया तो उसने देखा कि वह अपने मामली से कलर के साथ की कुर्सी बैटकर उसे केम्पूटर पर कुछ दीख रहा है जो अमर था ना उसी यह कंपनी में काम करने वाला एक कलर था मामली छोटा मुटा कलर था उसके सा तो तब अमर ने कहा मतलब यह बात कुन कमल कहा अमर को कि इससे जाता तुम्हारा चीफ इंजिनियर जानता होगा उससे क्यों नहीं पूछ लेते तब अमर ने कहा इस कलर को 30 साल का अनुभाव है यह समझता ही यह समझाता भी अच्छा देखिए आपको पहले भी बतायते हैं ज्ञान क्या होता है अनुभाव वहां अनुभास इंको इनपराप्ती होता है समझे आ न लेना अनुद्ध मतल्यादा की आनन पराप्ति के लिए आपमें अनुभाव बहुत जादा होना चाहिए लेना चोटा हो या बारा हो कोई गरीब बुरो कुछी से आप ले सकते कोई दिकते वही कर रहा है यहां बात पद की नहीं ज्ञान की अगर कोई भी व्यक्ति किसी बेशाय में आप से बहतर समझ रखता है तो उससे मदल लेना चाहिए समझ लेना कितना अच्छा बात लिखा ह मतले लिखा है मेरे पिता जी दुकान में तमाम बरी खाते समाले बरी खता मतलब होता है कि एक हाउंट वाला काम को बरी खता बोला जाता है कि युट मैं वही खाते समान लेता है लेकिन घर के वचट को सही दंग से चलाने के लिए मां सहीं सलाहले नियुक्त और यहां लगा लेकिन कोई आपसे अनभवी आदमी है उसे जरू सला लेना ते यह कितनों पड़े लिखके नहीं आदमी है तो अच्छाशा हसला दे देए कि उनके experience है उनको अनभा है यह बात है यह आगे फिर चलते हैं आपका जो पॉइंट यह आपका पॉइंट बता दिये थे यहां पर ज्यान से ही मनुस का सरवांगी विकास होता है पुराक बोल सकते हैं तो घ्यान मस्तिक का इंधन कहा जाता है कि ज्ञान से मनुस्थ की मानसिक सकती जैसे तरक चिंतन कलपना सकती आधिका विकास होता है जिन है लिखा हुआ आठमा वर्तमान समय में शिक्षाका अधार ज्यान ही और सक्षाक अधार क्या है गिए नौमा ग्यान किसी विषाय की सिध्यामतिक या बिवहारिक समझ का उल्ले करता है किसी वेऊहारिक समझ को क्या करता है उलेक करता cater कि आपकर दसमाung पॉइंट सुचना के बीच करी के काम करता है क्ञाण को है न्योंकि और विच गैंक करना की सिक्षा और मनभौहां के माद्यम से प्राप जन्कारियम को सले ज्यान पर आपका समस्याओं के खल किने में महत्पूर्व भूम कर निवाती है समस्या समस्याओं को खल करने में advancing ग्याने जीवन के हर पहलू में उप Video देंट हमारे पास जितना है एधिक हैं तो पंदरा नूम्बर है कि सिर्फ ज्ञान ही आपको आपका हक दिलाता है देखें विवेकानन्द का इकत्थन है इस पंदरा प्वाइंट है ज्नके महत्में आप दौस जितना होसके आपको अराम से गाम में लिख सकते हैं अब देखते हैं ज्ञान के सुरोत कुन कुन है सोर्स नौलेग हम जानते ही कोई भी प्राणी अपने लट से धीरे-धीरे स्वता है ही अपने आज पास के संसार मुर्त समझते हैं मुर्त मतलब होता है जो दिखाईबर आमूर्त के मतलब जो धीकाई ना दे जैसे मालेज आपके सामने पेरपधा दिखाई देता तो सब्सक्राइब करता है कि अपने आसपास के संसार मिर्थ अमुर्थ अधारना यहां विचारों से विशय में भी ज्यान प्राप्त कर लेता है सब्सक्राइब से अपने आसपास सब्सक्राइब करता है प्राप्त करते गींकर्णा करने के कंखने उन्दिया chegou है हम जानते सब्सक्राइब जम्ग्स तिन्दिया जान्तेंग decision के सब्सक्राइब कर रहे हम जानते हैं कि हमारे ज्ञान के फाथ के पाह्त इंद्रिया और को यह बढ़ी के और बसक्राइब होता गया निन्द्रियाऑ पंफट स्कोण कोने टिक्ति रहा है सब करके कोई एंभह अथी करके एshore है किसी कोई परक्ट करके हैं हमारे पास पांच इंद्रिया होते हैं हें तुछा जाता है कि इंदिरिया बावाव से अध्यान प्राथमिक यहां और वास्तिक इंदिवल रूपन यहां Уرا गया एंद्र्षं नियाय दर्षन और अध्ययत दर्षन के संक्रा चालीज़स का स्ठमığını गिए यह थे जंदर्षन बहुत धर्षन इस सब जानिये रहें महावीर है बहुत धंप के ज़तन के महावीर है बहुत धनregoryक बुद्धय इस साक्प दर्षन 20 वर्षन प्रस्यां इसन जानते होंगे यह सुत्यां करता है हुआ है कि कि मानों कोई भी विशे वस्तु पर बुद्धी का परियोग कोई भी मानूब बुद्धी के सारे तर्क के चिंदन करता है युँर्प गयान प्राप्त करने के भी खत्ता सब्सकर मुहत्या जहता इस感े हैं hun करते थिसरा परमपराव कथाओ रविष्ट करता है लेकिन तर्मान सब्सकर आनद करते हैं लेकिन फ्रमानिक नहीं समाज का प्रमपरा रहेंगे की समाज का प्रमपरा जानेंगे तो इसा रहाता ज्यान होता इस तो ने तो टुर्ण के अंधि वीश्वा साधी आते हैं इस ज्ञान कंत परगत कुन-कुन आते हैं तो जादू टोनेट टोटके अंद्विश्वासाधी आते हैं अब आये देखते हैं चौथा internet से प्राप जनकारी समागरी कि वर्तमान स्मय में में इंटरनेट के माध्यम से विग्ञान प्राफ्त हो रहा है internet से प्राफ्त सभी परकार के ज्ञान को को हम परमानुक ज्यान नहीं माल सकते हैं क्योंकि कई परकार की सुचना सही नहीं होती है इसलिए इंटरनेट से प्राप्त ज्यान के सुरोत को सावधानी पुर्वक विचलेशन के बाद परमानिक बनाएं जा सकता है करके हम परमानिक बना सकते हैं किल लिखाल अन भहुत से प्राप्त गयान हमारे विकति अनभव कर देके माल लेजे आधारी सब व्यक्ति का क्या होता है समझें करा कि हम जानते का प्रवर ही कि अपना प्रस्टी घृता हम तो प्रस्ट भीक्ति मिष्ट होता कोई चीज भीक्स रह था उसे ऊसमें क्या होता है वस्तु निष्टा लेकिन आपको बोला जाएगा कि की बिहार के बारे में आप बता इए देखे सब अलग अलग सुन चराक बारे में कोई खराब यह सब चीज के बारे में फिलिका है? थे ındaki अंतरड्रिस्टी देख्एं अंतरड्रिस्टी मतलब होते हैं मतलब उतके अंदर द्रिस्टी की मतलब 강ष के अंदर द्रिस्टी से प्राप्त ग्यान अचानक आता है तो फ्ॉस्ति को में भिचान चेल्फ याद फोगा कोहलर का जो जो सुल्तान जो अथी था चिनपांजी था वन मानुस था तो उसको एकाएक मतलग ज्ञान प्राप्त होता तो वही कर रहा है कि अंतरदिष्टी से प्राप्त ज्ञान अचानक होता है गेश्टलवादी मोनो विज्ञानिकों ने अंतरदिष्टी को परमुख परमुख ज्ञ बताया है आएसे ज्यान की उत्पथि में प्रश्थिति यहों बुद्धी का ऊचित मिश्रों उत्पन होता है इस फिर्वत से प्राप्त ज्यान का सबसे बड़ा उधारन आप नाइन तेंथ में पढ़ेंगे नाइन पढ़ना है आर्कमेज़ी के सिधान देखें उसमें वह बात्रूम में असनान कर रहा था तो टॉब में बैठ जैसे बैठाना तो यह उपला यूरेका यूरेका कखे चिलाया मतलब एक उसको क्या हुआ कि आर्कमेज़ी का सिधान्त का खोज कर दिया मतलब कि मतलब वही मतलब दो गयान अंतर दिस्टी ज्ञान का वह सबसे बड़ा उध्धारन है आपको परईये यूरेका यूरेका मतलब खोज लिये-खोज लिए-खोज लिए इूरेका समझे तो पाई चीज तो आप क् यूव प्रकाय कर सकते हैं समाजिक अंत्रकी ह मिलेगा उतना ज्याद आपको करने की विभिन वीधिया मेट है निट्राइणी तो देखते हैं ग्यान का प्राप्त करने की ज्ञान प्राप्ति के नेम लिखित विद्या का प्रियूग किया जाता है और उससे ज्ञान प्राप्त किया जाता है जैसे लोग को फर्स्ट एर में हम थे तो वहां पर अब्जर्वेशन का नियम ही होता है कि वहां पर जाके आपको समस्काटा लिखने खार के सिखने की घृतक का करने के महत पून-विधी यह हम करके शिकने की ज्ञान करने की महतramento बल देदता है यह बाला की यह विदी से स्वेपक पर्यास्ष से ज्ञान प्राप्त करते हैं जिसे उनका इंग स्वास बढ़ता फिर य्खाया अभव से सबसे बढ़ा सिक्षक होता है मतलब राय मतलब गजब देगान वह उसका होगा नहीं वहाँ नहीं जाना चाहिए खराब जगा है यह सब समस्च्या कैसा समस्च्या का बिशलेशन करेंगे एनलेसिस करेंगे कैसे इसका हो रहा जाता है और कईसे आप समस्च्या का समस्या समदान है तुन सबकार करना है उसकार कर लिए यह समस्या समदान के लिए बना हुए ऑच्छा है कि नहीं इलए तिसरा संदा समधली संभाध वेधि का विकास प्लोट ने किया था मतर rozesan भी मेठड बोलते हैं इसको इस विदी में दो वेक्तियों के मत संबाध के द्वारा ज्यान का सिर्जन कहाने कि खोज विदि मतलब मतलब रखते यह और कोई को क्यों कि पूछा जाता जिसे क्या होता है ज्लखलगी होती है फिक दी के द्था प्रमचुन अधर विधी कर शुक्राती होएं और शुकारात ने किसम मतायों आगवन विधी जानते हैं क्या होता है मतलब जो जो उद्धारन के द्वारा स्टार्ट होते हुए हम वह चीज को समझाते जाए वह बताएंगे दूसरा समस्य समधाना आई आप तीसरा है तरक बुद्धी तरक बुद्धी के अंतरगत मुख रुप से दो विधी आती है आग असुल से शुक्ष कंशमिए यृरा से छोटा ग्यूरा हमको उध्हाराण देते हुए उस चीजको हम समझाइगे अंप तॉपिक को समझाए याällt इस विदिए के Content स्वामी विवेकानन ने बहुत महत विदिया था स्वामी विवेकानन ने कहा था कि एगड़ता ही सकतिक ज्ञान को संचीत वभंडार की एक मात्र कुंजी है समझ गये तो यह आप समझ गए होंगे देखिए अब है आपका इक खतम हो गया आपके सूंचना के बारे में आपको हम अगिल्व का जो मैरा पाठ ठाट विडियो आएंगा मतलँ कि ज्ञान और नोजेज एन केरिकूं का उसमें पठ हें फार्ट विडियों में हम आपको हम बताएंगे कि उ सleepsना और सुचना में पहले बताएंगे कि सुचना क्या होता है सुचना का अर्थ परिवास सुचना की विशेस्था उसके बताएंगे कि सुचना और ज्यान एक दूसरे से कैसे संबंदित है सुचना और ज्यान में क्या अंतर है एक चीज के बारे में आपका एक सेप्रेट वीडिय आपर तेम्धा थैंक यू